हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आइए बढ़िया होंगे दोस्तों। Welcome back to beauty tips by Babli. Friends, आज मैं बताऊंगी आपको rose face pack आपके चेहरे पर गुलाबी निखार लाएगा। गुलाब की पंखुड़ियों में बहुत सारे बेनिफिट होते हैं, यानी कि अच्छे तत्व होते हैं। स्किन को रिफ्रेश करता है, स्किन से टैनिंग दाग धब्बों ख़त्म करता है, स्किन को सॉफ्ट और जवान बनाता है, स्किन को ठंडक भी देता है। गुलाब का पाउडर आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाएगा आज का ये face pack, और ग्लोइंग बनाने के साथ साथ आपकी स्किन की कई परेशानियों को ख़त्म करेगा। और अब जैसे गर्मी का मौसम है तो स्किन डैमेज हो जाती है, डल पड़ जाती है, उसे मुलायम बनाएगा, यानी कि आपकी झुर्रियों को भी ख़त्म करेगा, स्किन को जवान बनाएगा। स्किन से टैनिंग है, कालापन है, उसे खींचकर बाहर लाएगा। आपकी स्किन से झाइयाँ हैं, डार्क स्पॉट्स हैं, उन्हें ख़त्म कर देगा बिल्कुल, और बहुत ही अच्छा प्यारा सा ग्लो लाएगा, निखार लाएगा, बिल्कुल बेदाग आपका चेहरा नज़र आएगा अगर आप इसे ठीक तरह से लगाते हैं। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट वर्किंग है, विजिबल चेंज मिलेगा। पहली बार में तो अच्छा निखरी नज़र आएगी। तो चलिए बताती हूँ इसे बनाने के लिए सबसे पहले लेना है आपको गुलाब की पंखुड़ियों का पाउडर, Rose powder. मैंने मार्केट कर लिया है, अगर आपके पास ही नहीं है तो आप गुलाब की पत्तियों को पीस कर इस्तेमाल कर सकते हैं। गुलाब की पत्तियों में फ्रेंड्स प्राकृतिक औषधीय गुण होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं, एंटीसेप्टिक तत्व भी होते हैं। ये आपकी स्किन से पिंपल के निशान हैं, काले धब्बे हैं, झाइयाँ हैं, झुर्रियाँ हैं, उन्हें ख़त्म करने की ताकत रखता है। स्किन को ठंडक भी देगा। जैसे अब गर्मी के मौसम है तो इसमें अगर आप इसे लगाते हैं तो बहुत ही तरोताज़ा महसूस करेंगे। स्किन पे ठंडक भी देगा, बिल्कुल pimple oh sorry dark spots free और पिगमेंटेशन फ्री बनाएगा, झुर्रियों को भी ख़त्म करेगा, स्किन को बहुत ही सुंदर ग्लो देगा। तो फिर लेना आपको थोड़ा सा aloe vera gel. Aloe vera gel में भी antibacterial, antioxidant, vitamins, vitamin A भी है, बी भी है, सी भी है, और इसमें एंटी एजिंग गुण भी होते हैं और बहुत सारी अच्छी अच्छी प्रॉपर्टीज हैं एलोवेरा में। एलोवेरा आपकी झुर्रियों को, दाग धब्बों को और झाइयों को ख़त्म करने की ताकत रखता है, स्किन को मुलायम बनाता है, रोम छिद्र होते हैं बड़े उन्हें मिनिमाइज करता है, स्किन को टाइट करता है और स्किन पर बहुत प्यारा सा ग्लो लाने में, स्किन को मॉइस्चराइज करने में इसका कोई जवाब नहीं। बहुत अच्छी तरह से आपकी स्किन पर ये काम करेगा इसमें मिलकर। फिर देखिए आपको लेना है थोड़ा सा शहद। शहद में भी एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज हैं, एंटी एजिंग गुण भी हैं, एंटीऑक्सीडेंट भी हैं, जो आपकी स्किन से डार्क स्पॉट्स को, पिगमेंटेशन को, टैनिंग को ख़त्म करने की ताकत रखता है, पिंपल को, पिंपल के निशान को भी ख़त्म करने की ताकत रखता है, स्किन को मॉइस्चराइज करता है, स्किन की ड्रेसनेस को ख़त्म करता है। तो फिर देखिए फ्रेंड्स, अगर आपकी स्किन बेहद ड्राई है, सेंसिटिव है, तो आप यहाँ पर थोड़ा सा कच्चा दूध लीजिएगा। मैं ले रही हूँ यहाँ पर थोड़ा सा गुलाब जल, और गुलाब जल डालकर मैं इसे यहाँ पर मिक्स करती रहूँगी जब तक ये हमारा थिक सा पेस्ट बनकर तैयार हो जाए ताकि वो आसानी से लग सके चेहरे पर। तो फ्रेंड्स, अगर आप कच्चा दूध लेंगे तो आपकी जो स्किन ड्राई है वो मुलायम बनेगी, क्योंकि दूध भी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा और जो गुलाब जल है ये ऑयली स्किन वालों के लिए है, ये आपकी स्किन को ठंडक देगा, एक्स्ट्रा ऑयल को हटाएगा, स्किन को साफ भी करेगा और स्किन के पीएच लेवल को बैलेंस करेगा, दाग धब्बों को हटाने में पूरी तरह से काम करेगा इसमें मिलकर। तो देखिए भैया, अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेना है जैसे मैं कर रही हूँ। बिल्कुल नेचुरल सा और बहुत ही प्यारा सा face pack है। सच कह रही हूँ फ्रेंड्स, गुलाब की पत्तियाँ अमेजिंग वर्क करती है स्किन पर। उन्हीं से तो गुलाब जल बनता है और उन्हीं से आप गुलाब का पाउडर बना सकते हैं। उन्हें छाँव में सुखाइए और पीस कर रख लीजिए, जब चाहे मर्जी चेहरे पर लगाइए तो बहुत बढ़िया काम करेगी आपके चेहरे पर। तो देखिए, मिक्स करके आपको लगाना है इसे अपने चेहरे पर, और किस तरह से लगाना है अभी मैं बताती हूँ आपको। देखिए, हाथ पर लगाकर मैं आपको दिखाने वाली हूँ। एक ब्रश लीजिएगा, चाहे तो आप हाथ से भी लगा सकते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता मेरे दोस्तों। तो आपको अपना चेहरा धो लेना है, मेकअप किया है, क्रीम लगाई है, उसे धोकर साफ करके साफ सुथरे चेहरे पर आपको इस पैक को लगाना है और अच्छी तरह से कवर कर लेना है। ये आपकी स्किन को लगाते लगाते ही इतनी ठंडक देगा कि गर्मी में मज़ा आ जाएगा। सच कह रही हूँ, बड़ी अच्छी फील होगी आपको अपनी त्वचा, ठंडक भी मिलेगी, साथ ही साथ स्किन साफ भी होगी, डार्क स्पॉट्स भी घटेंगे, पिगमेंटेशन भी घटेगी और झुर्रियाँ भी दूर होंगी, रिंकल्स भी दूर होंगे। तो बहुत बढ़िया ग्लो लाने वाला है आपकी स्किन पर। सच कह रही हूँ, डेड सेल्स भी रिमूव करेगा, स्किन की सफाई भी बड़ी तरह से करेगा। तो लगाकर आपको छोड़ देना अपना चेहरा कम से कम पंद्रह मिनट के लिए, और जब सूख जाए तो नॉर्मल पानी से, सादे पानी से अपने चेहरे को धो लेना है और धोकर सूखे तौलिए से अपने चेहरे को पोंछ लेना है मेरे प्यारे दोस्तों। क्योंकि एक चीज़ और बताऊंगी जो लगानी बेहद ज़रूरी है। पहले देखिए आप यहाँ पर रिजल्ट, मैंने रखा है इसे सिर्फ पंद्रह मिनट और यहाँ पर मैं आपको रिजल्ट दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं स्किन साफ़ हो गई है मेरे हाथ की और क्लीन भी हो गई है, मतलब कि निखर भी गई है अच्छी तरह से साफ़ होकर। डेड सेल्स भी रिमूव हो गए हैं, बढ़िया निखार आया है। ऐसे ही आपके चेहरे पर आएगा। आप इसे कंटिन्यू लगाइएगा, हफ्ते में आप इसे तीन दिन या चार दिन ज़रूर लगाइएगा, जैसे भी आपको कंफर्टेबल हो, जैसे भी आपको समय मिले, पर तीन दिन लगाना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए यहाँ पर मैंने हैंड वॉश कर लिया है और मेरे हाथ का कलर देखिए आप, स्किन ब्राइट भी हुई है, स्किन साफ भी हुई है, ऐसे ही आपका चेहरा भी हो जाएगा और आपकी जो स्किन की झाइयों की, झुर्रियों की प्रॉब्लम है वो भी ख़त्म हो जाएगी। स्किन डल नहीं रहेगी, मुलायम बनेगी, कोमल बनी रहेगी, नमी बनी रहेगी, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें अच्छी अच्छी डाली है मैंने। तो जो स्किन ग्लोइंग बनती है फ्रेंड्स, वो नेचुरल चीज़ों से भी बन सकती है। ऐसा नहीं है कि भाई मार्केट की तरफ ही भागना है, वही चीज़ें यूज करनी है। हम घर से भी अपनी स्किन को हेल्दी रख सकते हैं। इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें होती हैं घर में भी हमारे, तो इस्तेमाल करा करें नेचुरल चीज़ें ज़्यादातर। फिर लेके लेना आपको मॉइस्चराइज़र और लगाना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। आपकी स्किन में नमी बनी रहेगी, स्किन हाइड्रेट रहेगी। जैसे अब गर्मी का मौसम है ना, तो स्किन की नमी चली जाती है, बिल्कुल रूखी सूखी और जैसे चिपचिपी सी स्किन हो जाती है, वो नहीं रहेगी। आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाएगी। आप अगर इस पैक को रात को लगा रहे हैं ना, तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा आपको। ठीक इसी तरह से लगाना है जैसे मैंने बताया है। देखिए मेरे हाथ की स्किन कितनी बच्चों के जैसी कितनी सॉफ्ट हो गई है। ऐसे आपका चेहरा हो जाएगा फ्रेंड्स। हफ्ते में तीन दिन या चार दिन ज़रूर लगाइएगा। और ड्राई स्किन वाले इसे कच्चे दूध में डालकर घोलिएगा, मतलब मिक्स करिएगा। बाकी ये ऑयल स्किन टाइप है फ्रेंड्स। इसके बाद कोई साबुन या फेस वॉश नहीं लगाना है। और यहाँ पर भी विजिबल चेंज देखिए, एक हाथ मेरा साफ सुथरा स्किन है मेरे हाथ की, एक डल स्किन है, काली स्किन है। ये रिजल्ट आपके सामने है। तो पूरी वीडियो को देखकर अच्छे से सारी रेमेडी को ऐसे यूज करना है। और फ्रेंड्स, अगर ज़रा सा भी आपको इससे बेनिफिट मिले तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मुझे मोटिवेशन मिलेगा, मैं आपके लिए अच्छी वीडियो लेकर आऊँगी। वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर आऊँगी आपके लिए अच्छी सी रेमेडी लेकर। तब तक के लिए बाय।